हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू माय चैनल सास बहू और दुनियादारी। आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ एनर्जी ड्रिंक। जैसे कि सबका फास्ट चल रहा है नौ दिन का, उनके लिए ये रेसिपी बहुत ही यूज़फुल होने वाली है। जो लोग नौ दिन का व्रत रहते हैं, उन्हें काफ़ी ज़्यादा वीकनेस होती है। तो चलते हैं हम इसे बनाने। ड्राई फ्रूट्स लिए हैं, आप इन्हें अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग मतलब जो भी आपको पसंद है उसे आप ऐड कर सकते हैं। और यहाँ पर मैंने एक छोटी कटोरी ली है, उसमें मैंने पाँच काजू, छः बादाम और 10 से 15 किशमिश इसमें हम डाल देंगे। और इन सब ऐसे ड्राई फ्रूट्स मैंने लिए हैं जिससे एनर्जी मिले। और ये गरी के स्लाइसेस पतले पतले मैंने काट लिए हैं ताकि ये अच्छे से सोख हो जाएं। और यहाँ पे सूखे हुए गुलाब की पंखुड़ी, ये सब ऐसे इंग्रेडिएंट्स हैं जो हमारे पेट को बहुत ज़्यादा ठंडक दे, दे। और ये पोस्ते के दाने हैं, इससे बहुत एनर्जी मिलती है। चार काली मिर्च टेस्ट के लिए और ये खरबूजे के बीज। अब इन सबको हम अच्छे से इसमें हम आधा गिलास पानी ऐड करेंगे और चम्मच से अच्छे से मिला देंगे। और अब इसे ढक के एक घंटे के लिए सोक करके रख देंगे। और अब एक घंटा हो चुका है और ये हमारे ड्राई फ्रूट्स जो हैं वो अच्छे से भीग चुके हैं। तो अब इन्हें हम पीस लेते हैं। तो जो ये हमारे भीगे हुए ड्राई ड्राई फ्रूट्स हैं वो अच्छे से फूल चुके हैं। तो अब इसमें हम ग्राइंड में डालकर अच्छे से पेस्ट इसका रेडी कर लेंगे। तो ये हमारा भी दरदरा है, एक बार और चला लेंगे। बिल्कुल फाइन पेस्ट बनाना है। तो ये हमारा बिल्कुल पेस्ट बनके रेडी हो चुका है। अब इसे हम एक बाउल में खाली कर लेंगे। बहुत ही स्मूथ पेस्ट है और ऐसे ही हमें बनाना है। और वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर ज़रूर करें। कमेंट में हमें बताएं कि कैसा लगा आपको। तो ये मैंने जूसर लिया है। अब इसमें जो मैंने फुल मिल्क क्रीम था उसको बॉयल करके रखा था, चिल्ड भी है। और अब इसमें जो मैंने पेस्ट बना के रखा है वो सारा का सारा इसमें डाल देंगे। और जो लोग व्रत रह रहे हैं रमज़ान या नवरात्र, वो अगर ये ड्रिंक पियेंगे तो आ, उनको कभी वीकनेस नहीं होगा और पूरे दिन एनर्जी मिलेगा। और यहाँ पे मैंने डाल दिया है छोटी कटोरी ये चीनी है। आप कम ज़्यादा अपना मीठा जैसा पीना चाहते हैं या फीका पीना चाहते हैं, आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ले सकते हैं। और इलायची डाल दिया है। अब इन्हें हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
तो ये देखिए हमारा बढ़िया यम्मी सा समर ड्रिंक, नवरात्रि ड्रिंक बन के रेडी हो चुका है। अब इसे हम चलते हैं सर्व करने के लिए। और मैं फिर आपको एक बार याद दिलाना चाहती हूँ, वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। तो ये देखिए मैंने अपने ग्लास में इसको बढ़िया सर्व कर दिया है और कितने ऊपर देखिए झाग, मतलब देखने में ही बहुत ज़्यादा यम्मी लग रहा है। और क्यों ना लगे, रेसिपी ही ऐसी है, ड्रिंक किसको नहीं पसंद होती है, वो चाहे ड्रिंक किसी भी चीज़ का हो, गर्मियों में हर एक ड्रिंक बहुत ज़्यादा सबको पसंद होता है, खासकर बच्चों को। और आप ऐसे भी इसको पी सकते हैं बिना किसी फास्ट के। और इस पर कुछ मैंने ड्राई फ्रूट्स, काजू बादाम को क्रश करके डाल दिया है ताकि पीने में भी अच्छा लगे और जिसका पीने का मन हो उसका और भी ज़्यादा मन करे। और फिर ये मैंने ऊपर डाल दिया है गुलाब की पंखुड़ी सूखे हुए। और आप जैसे भी कभी भी चाहे बना के रख सकते हैं। आपके घर पे कोई गेस्ट आए, आप उसे गर्मी में भी ऐसे सर्व कर सकते हैं और उसे बहुत ज़्यादा यूनिक लगेगा और बहुत पी के एनर्जी भी मिलेगा। तो आप इस रेसिपी को अपने घर पे इस नवरात्रि बनाएं और मुझे बताएं कि कैसी लगी ये आपको मेरी ये वीडियो। तो बने रहे हमारे साथ और अपने अनुभव SAAS BAHU AUR DUNIYADARI के साथ ज़रूर शेयर करें। Bye bye, happy Navratri.